चलिए जी, thank you so very much for coming back. मेरा नाम है Sunil Adhikari और आप देख रहे हैं commerce point. चलिए जी, आज चैप्टर 10 का हमारा Part C है। जी हाँ, हमने चैप्टर 10 को, अ, बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइड करा है, पार्ट ए, पार्ट बी और Part C। Part C में आज हम 10th चैप्टर को, अ, लीगल प्रोविजंस कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के जो हैं उसको हम कंप्लीट करेंगे। तो 10 चैप्टर हमारा तीन पार्ट में कंप्लीट हो जाएगा। I hope so आपने नोट्स और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डाउनलोड कर लिए होंगे। इनकेस करना भूल गए हैं या फिर कर नहीं पाए हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। चलिए स्टार्ट करेंगे आज का टॉपिक। आज का टॉपिक स्टार्ट हो रहा है हमारा legal provision related with quasi contract. कल हमने ब्रीच ऑफ अ कॉन्ट्रैक्ट में पार्ट बी को एंड करा था, आज सी जो पार्ट है वो हम स्टार्ट कर रहे हैं क्वेसी कॉन्ट्रैक्ट से। क्वेसी कॉन्ट्रैक्ट नॉर्मल सा कॉन्ट्रैक्ट है। देखिए बेसिकली ये कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है, राइट। पहले शुरुआत में ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं था, बाद में कुछ ऐसे ट्रांजैक्शन हुए, फॉर्मेलिटी ऐसी हुई जहां पर कोर्ट ने क्या कहा, कोर्ट ने कहा कि भैया अब इसको एक कॉन्ट्रैक्ट बनाना पड़ेगा on the ground of equity, principle of equity. मतलब आपने किसी की हेल्प करी है तो उसका भी कर्तव्य बनता है, फर्ज बनता है वो भी आपकी हेल्प करे। तो इस ग्राउंड पे, इस प्रिंसिपल पे ये क्वेसी कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड है। देख सकते हैं it is not a real contract, it is imposed by the law on the ground of principle of equity, it is not created by any agreement. Specifically यहां पर ये लिखा हुआ है, right. Kinds of quasi contract की बात करें कि कौन-कौन से ट्रांजैक्शन क्वेसी कॉन्ट्रैक्ट कहलाएंगे। देखिए, supply of necessaries to person incompetent to contract, that means कोई भी ऐसा पर्सन हुआ जिसकी आपने मदद करी हो किसी भी टाइम, किसी भी टाइम कभी भी आपने किसी पर्सन की जब मदद करी हो और, अ, अब क्या है, अब आपको हो सकता है मदद की ज़रूरत हो तो उसका फ़र्ज़ बनता है कि आपको उसको मदद करनी चाहिए या एक कंट्रीब्यूशन या कंपनसेशन आपको देना चाहिए, क्योंकि आपने भी उसके टाइम पे उसकी मदद करी थी। ज़्यादा क्लियर हो रहा है? तो प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी पे बेस्ड है। आप किसी की हेल्प कर रहे हो तो उसका भी फर्ज है कि आपकी वो हेल्प करे, अगर नहीं कर रहा तो आप कोर्ट केस कर सकते हो on the ground of principle of quasi contract. Yes और नो? चलिए, if a person makes the payment which is the legal duty of another person, जी हाँ, आ, कोई भी दो पर्सन थे, उसको पेमेंट करना था, आपका पड़ोसी हो सकता है उसको बिल पेमेंट करना था, राइट, इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट करना था, वो नहीं कर पाया तो आपने उसकी मदद कर दी। अब अगली बार, अगली बार क्या मतलब नॉर्मल सी सिचुएशन में आ, उसको जो भी पैसे आपने दिए हैं उसके लिए उसको वो पैसे रिटर्न करने पड़ेगा। अगर नहीं करा रिटर्न तो आप केस कर सकते हैं क्वेसी कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू, तो आपको कंपनसेशन कोर्ट दिला देगा on the ground of equity कि आपने मदद करी थी उसका इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करने के लिए, तो अब आप, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है जितने भी आपके पैसे खर्च हुए हैं उसको वो पैसे देने पड़ेंगे। Simple as that. When a person lawfully does anything for another person, जी हाँ, लॉफुली जब कोई भी एक पर्सन किसी पर्सन की हेल्प करता है तो वो भी, या फिर मान के चलिए, देखिए एक एग्जांपल है इसका, आ, मान के चलिए एक डिलीवरी बॉय है, उसने डिलीवरी बॉय ने गलती से आइटम आपके पड़ोसी को डिलीवर कर दिया आपकी जगह, और आपके पड़ोसी को पता था लेकिन उसने क्या उस आइटम का यूज कर लिया। अब क्या होगा, आपको आपको कंपनसेशन मांगना पड़ेगा उससे, और उसका फर्ज बनता है कि आपको वो कंपनसेशन दे क्योंकि उसने आपका प्रोडक्ट यूज करा है, राइट। तो when a person lawfully does anything for another person, right, जब लॉफुली मतलब डिलीवरी बॉय की गलती नहीं है, राइट, आप अवेलेबल थे नहीं तो उसने पड़ोसी को दे दिया कि भैया उनको दे देना, और पड़ोसी ने आपका प्रोडक्ट यूज कर लिया, पड़ोसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है आपको पेमेंट करने की। होता है ना, रिचार्ज कर, करने गए थे अपना और किसी और का रिचार्ज करवा के आ गए, तो भैया होता तो नहीं है लेकिन फिर भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि भैया वो सॉरी मांगे और जितना भी अमाउंट उसका क्रेडिट हो गया है वो आपको वापस पे कर दे। हो रहा है बच्चों क्लियर? फोर्थ पॉइंट है, if a person find certain goods belonging to some other person. जी हाँ, ये भी है कि हो सकता है आपको किसी और पर्सन का गुड्स मिला हो, कहीं पर पड़ा हो, कहीं पर आपको किसी का खो गया हो गुड्स और आपको वो चीज़ मिली हो, तो वो गुड्स आपका नहीं होता, आपको वो अपना गुड्स नहीं बना सकते आप, आपको वो रखना है, पुलिस स्टेशन में देना है या उस पर्सन को ढूंढ के उसको रिटर्न करना है। ये भी कोई ऐसी कॉन्ट्रैक्ट का ही पार्ट है, राइट, कि आप किसी और का पर्सनल आइटम खुद का अपना नहीं बना सकते on the ground of equity, आपको वो पे करना पड़ेगा। अच्छा, इसका थोड़ा एडवांस रूप बता दूं, जब आपको वो मतलब आप जब उस पर्सन को वो चीज़ रिटर्न करेंगे तो उसकी फ़र्ज़ बनता है कि आपको कुछ ना कुछ इनाम कंट्रीब्यूशन दे, क्योंकि भैया आपने उसकी एक कीमती चीज़ लौटाई है तो उसका भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है आपको वो कोई इनाम दे, कोई रिवॉर्ड दे। यहाँ तक क्लियर हो रहा है। चलिए अब देखने वाले हैं हम अलग से स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट। अभी तक हमने नॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट देखे थे, अब स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट में सबसे पहला है इंडेमनिटी। इंडेमनिटी क्या है देखिए, नॉर्मल सा, according to section 124 of Indian Contract Act, a contract of indemnity is a contract in which one party promises to protect or compensate the other for the loss suffered by him due to the conduct of the promiser or any other person. अब सिंपल सा, इतनी जो लंबी चौड़ी मैंने लाइन बोली उसका मतलब यह है कि एक पार्टी, एक कंपनी इंडेमनिटी के अकॉर्डिंग, इंडेमनिटी कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंग प्रॉमिस करती है, प्रॉमिस करती है एक पर्सन को कि आपको जो भी लॉस सफर्ड होगा किसी भी वजह से, कोई भी फ्यूचर में इवेंट हो सकता है उससे लॉस सफर्ड होगा, वो लॉस हम भरेंगे, वो लॉस वो पर्सन भरेगा या वो कंपनी भरेगी। आगे देखते हैं, आगे था the party who promises to save the save other from the loss is known as indemnifier. मतलब जो कंपनी आपको प्रोटेक्ट कर रही है, जो कंपनी आपको प्रोटेक्ट कर रही है वो बोलेगी या वो बोली जाएगी इंडेमनीफायर। और the party who is promise to be saved, मतलब आपको अगर सेव कर रही है वो पार्टी तो आप बोले जाएंगे इंडेमनिटी होल्डर। अब सिंपल सा एग्जांपल देता हूं मैं इसका। इंश्योरेंस का जो कॉन्ट्रैक्ट होता है वो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी होता है, जहां पर इंश्योरेंस की कंपनी आपको प्रॉमिस देती है कि आपको जो भी फ्यूचर में लॉस होगा अपनी लाइफ का या अपने मोटर व्हीकल का जो भी लॉस होगा हम वो लॉस भरेंगे। हो रहा है बच्चों क्लियर? तो ये इवेंट पे बेस होता है, फ्यूचर इवेंट पे बेस होता है, वो होना नहीं होना जरूरी नहीं है, राइट, सर्टेन नहीं है वो, राइट। सर्टेन होता है तो उसके लिए हम गारंटी देते हैं, लेकिन यहाँ पर इंडेमनिटी है, मतलब होगा नहीं होगा उसके लिए एक पर्टिकुलर कंपनी या पर्सन रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा है। इंश्योरेंस का जो एजेंट है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है कि आपकी लाइफ को या कुछ भी होता है, आपके मोटर को कुछ भी, व्हीकल को कुछ भी होता है, प्रॉपर्टी को कुछ भी होता है, तो हम रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं। यहाँ पर इंश्योरेंस की जो कंपनी है वो इंडेमनीफायर कहलाएगी और आप जो इंश्योरेंस करा रहे हैं वो इंडेमनिटी होल्डर कहलाएंगे। बिल्कुल सिंपल, कोई कंफ्यूजन। चलिए कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी की बात करते हैं। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में क्या है, आप गारंटी देते हैं। बेसिकली तीन जने इन्वॉल्व होते हैं, पूरा लंबा नहीं पढ़ूंगा मैं, राइट, सिंपल रखूंगा। तीन जने इन्वॉल्व होते हैं। एक होता है दुकानदार जिसको हम क्रेडिटर बोलते हैं, एक होते हैं आप जिसने दुकानदार से पैसे लिए थे या कोई भी गुड्स लिया है लेकिन आपके पास उस दुकानदार को पे करने के लिए पैसे नहीं है, तो आप बने प्रिंसिपल डेप्टर। हो सकता है आपने दुकानदार से कोई चीज़ ली हो, सौ रुपए की चीज़ ली हो और आपके जेब में सिर्फ आपके पास पचास ही रुपए हो, राइट। तो इस केस में आप बन गए क्या, क्या बन गए, प्रिंसिपल डेप्टर। तीसरी जो पार्टी है वो होता है surety, S U R E T Y, surety. अब ये तीन पार्टी इन्वॉल्व होती है। श्योरिटी क्या है? श्योरिटी वो पर्सन है, वो फ्रेंड है आपका जिसने कहा है कि भैया जब भी तेरे पास पैसों की कमी हो मैं तेरी हेल्प करूंगा, मुझे बता देना, राइट। तो क्या हुआ, ये तीनों बंदे एक जगह मिलते हैं, एक जगह तो क्या मिलेंगे, दुकानदार तो अपनी दुकान में ही रहेगा, राइट। आप दो बंदे गए, आप दो बंदे गए, एक प्रिंसिपल डेप्टर यानी आप और एक आपका फ्रेंड जो कि श्योरिटी है, राइट। वो गए किसी दुकान में, दुकानदार से कोई भी चीज़ ली और सौ, पचास, दो सौ, हज़ार रुपए की कमी पड़ गई, आप बन गए प्रिंसिपल डेप्टर। आपने वो गुड्स लिया है तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो गुड्स को पैसे चुकाने की, लेकिन आपके पास पैसे की कमी पड़ गई तो आपने रिक्वेस्ट की अपने फ्रेंड से कि भैया मुझे इसका पैसे दे दीजिए या दुकानदार को जो रिमेनिंग पैसे है वो दे दीजिए। तो उस केस में श्योरिटी बन गया कौन, आपका फ्रेंड बन गया। तो श्योरिटी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में श्योरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है प्रिंसिपल डेप्टर की कि इसके पास जो भी पैसों की कमी होती है मैं आपको पे कर दूंगा, मैं आपको मतलब मैं क्रेडिटर को, दुकानदार को पे कर दूंगा। तो यहाँ पर तीन पार्टी इन्वॉल्व होती है बच्चा लोगों। सबसे पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी पैसे देने की किसकी है, श्योरिटी की या प्रिंसिपल डेप्टर की? प्रिंसिपल डेप्टर की, क्योंकि उसका माल है, उसने सामान लिया है, पैसे उसके हैं, राइट, उसकी कमी पड़ी है, तो वो प्रिंसिपल डेप्टर रिक्वेस्ट करता है अपने फ्रेंड को, श्योरिटी को, और श्योरिटी फिर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है कि भैया अगर पैसे कम पड़ते हैं तो ही मैं दूंगा, नहीं तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। यहाँ तक क्लियर हो रहा है? तो यही है हमारा प्रिंसिपल ऑफ गारंटी में। अब इसके <clears throat> मेन फीचर मैं समझा देता हूँ अच्छे से, राइट। देखिए, guarantee is given by the surety at the request of the principal debtor. मैंने पहला पॉइंट आपको समझा दिया है। गारंटी कौन देता है? श्योरिटी देता है। किसके रिक्वेस्ट में? प्रिंसिपल डेप्टर के रिक्वेस्ट में। बिल्कुल ठीक है, आप रिक्वेस्ट करेंगे ना अपने फ्रेंड से, भैया यार दोस्त पैसे कम पड़ गए हैं, क्या प्लीज सौ रुपये दो सौ रुपये क्या दुकानदार को दे देगा मेरी तरफ से? That is called guarantee. तो surety has a secondary liability. बिल्कुल श्योरिटी की सेकेंडरी लाइबिलिटी होती है, मतलब कर्तव्य फर्ज सेकेंडरी होता है, प्राइमरी किसका होता है? प्रिंसिपल डेप्टर का, उसको पहले पैसे पे करने। Surety becomes liable only when the principal debtor fail to perform his promise. बिल्कुल ठीक है, श्योरिटी कब रिस्पॉन्सिबल होगा? जब प्रिंसिपल डेप्टर के पास पैसे नहीं हो या वो पैसे देने में फेल हो गया है, उसके पास नहीं है, खत्म हो चुके हैं, और वो रिक्वेस्ट करता है श्योरिटी से, तब श्योरिटी बनता है primary liability of a creditor. अब वो क्रेडिटर को, दुकानदार को पैसे देगा, राइट और रॉन्ग? चलिए, तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में भी इधर ओरल और इन राइटिंग, बिल्कुल ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी क्या हो सकता है, ओरल बोल के हो सकता है, राइटिंग में हो सकता है, साइन वाइन ले सकता है दुकानदार श्योरिटी के, राइट। ज़्यादा बड़ा अमाउंट है, श्योरिटी बोलता है कि भैया इंस्टॉलमेंट में दे दूंगा मैं, राइट। तो वहाँ पर एक, अ, रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट साइन करवा सकता है दुकानदार जो भी है, शोरूम का मालिक या कोई भी हो सकता है। The liability of the surety is coextensive with that of the principal debtor, ठीक है। The surety will be liable to the same extent as the principal debtor towards the creditor, बिल्कुल ठीक है। अगर श्योरिटी लाइबिलिटी ले लेता है उसकी तो भैया क्रेडिटर को उसको किसी भी कीमत पर पैसे देने ही देने पड़ेंगे, क्योंकि अब प्राइमरी लाइबिलिटी श्योरिटी के ले ली है कि भैया मैं पे करूंगा इस पर्टिकुलर पर्सन के पैसे। यहाँ तक क्लियर हो रहा है। Any guarantee which the creditor has obtained by the means of keeping silence as to material fact of circumstances is invalid, ठीक है। यहाँ पर क्रेडिटर जो दुकानदार है वो जरूरत से ज़्यादा समझदारी अगर दिखाता है कि भैया पैसे दे दिए हैं, मान के चलिए प्रिंसिपल डेप्टर को सौ रुपये कम पड़ रहे थे तो सौ रुपये की रिक्वेस्ट उसने श्योरिटी को करी कि भैया सौ रुपये दुकानदार को दे दे, राइट। तो हो सकता है प्रिंसिपल डेप्टर वहाँ मौजूद ना हो, दुकानदार ने बोला सौ नहीं भैया दो सौ रुपये दे दो, और दो सौ रुपये दे दी श्योरिटी ने, तो जरूरत से ज़्यादा चालाकी नहीं दिखानी है किसको, क्रेडिटर को। यहाँ तक क्लियर हो रहा है। चलिए, नहीं तो क्या हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट इलीगल या इनवैलिड हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट आते हैं legal provision related with bailment. अब नया हमारा चालू हो गया स्पेशल प्रोविजन में दो चीजें हमने पढ़ ली है, एक तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी, दूसरी क्या है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी। यहां तक क्लियर हो रहा है। तीसरी देखते हैं बेलमेंट। बेलमेंट क्या होता है, सिंपल सा, बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है। बेल मतलब होता है टेम्परेरी बेसिस को, टेम्परेरी बेसिस पर आपने अपनी चीज किसी को दे दी है और जैसे ही वो काम पूरा हो जाता है आप वापस से वो चीज लेके आ जाएंगे अपनी। सिंपल सा एग्जाम्पल है, टेलर वाला एग्जाम्पल दिमाग में डाल लो, टेलर या सर्विसिंग वाला जो भी है, टेलर वाला इजी रहता है, राइट। आपने अपने कपड़े टेलर को दिए, टेलर को दिए स्टिचिंग के लिए, सिलवाने के लिए, जो भी आपका हो गया था आपने उसको सिलवाने को दिए, तो गुड्स किसके थे, आपके दिए, टेलर को दिए स्टिचिंग कराने के लिए, मतलब टेम्परेरी बेसिस के लिए दिए, दस से पंद्रह दिन के लिए दिए, और जैसे ही वो मकसद पूरा हो जाता है आप उससे क्या करेंगे, गुड्स ले जाएंगे, गुड्स ले जाएंगे और उसको उसका जो भी पेमेंट बनता है वो पेमेंट कर देंगे। इसको बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ बेलमेंट। कुछ समय के लिए कोई अपना गुड्स अपन किसी और को देते हैं, जैसे ही वो मकसद पूरा होता है हम उससे वो गुड्स वापस ले लेते हैं और उसको जो भी रिक्वायर्ड पेमेंट होता है वो पेमेंट कर देते हैं, राइट। यहाँ पर दो पार्टी इन्वॉल्व होती है, आप जिनको कपड़े सिलवाने हैं वो होता है बेलर, और जो आ, मतलब क्या है टेलर जो है जो सिल रहा है आपके कपड़े वो बन गया bailee, B A I L double E, double E जुड़ गया मतलब दूसरा अदर पार्टी बन गया, ओ आर जुड़ गया मतलब हम बन गए। यहां तक क्लियर हो रहा है, कोई कंफ्यूजन? चलिए key points related to bailment contract, यहां पर देखिएगा मूवेबल प्रॉपर्टी का ही बेलमेंट होता है। जी हाँ, एक चीज जो आप मूव कर सकें, जैसे कपड़े हैं मूव कर सकते हैं, अपनी गाड़ी है मूव कर सकते हैं, उन्हीं चीज का बेलमेंट आप कर सकते हैं। Delivery of the goods is only for the temporary basis. जी हाँ, टेम्परेरी बेसिस, ऐसे नहीं भैया कपड़े दो और भूल जाओ, आप रख लो अपने ही हैं आप, ऐसा नहीं होता, right. Money deposit in a bank account is not a bailment. जी हाँ, मनी जो आप डिपॉजिट कर रहे हैं बैंक में वो बेलमेंट नहीं है। आप बोलेंगे सर मैं तो उसको टेम्परेरी बेसिस पर रख रहा हूँ फिर वापस ले लूँगा, नहीं। अगर आप सेम चीज़, जो नोट दस रुपये का नोट में हमने साइन कर दिया, राइट, वो डिपॉजिट कर दिया, अब अगले दिन जब आप निकालने गए तो वही आपको नोट मिल रहा है, आपको साइन करा हुआ, तब वो बेलमेंट है। लेकिन ऐसा बैंक में होता है क्या, जो नोट आप डिपॉजिट करके गए हैं और जब आप निकालेंगे तो वही नोट निकलता है क्या? नहीं निकलता। इसलिए क्या है, money deposit in a bank is not a bailment. Bailment कब होगा? जब वही नोट जो आपने डिपॉजिट करा है वही नोट आपको निकले, जो कि पॉसिबल नहीं होता है। टू टाइप्स ऑफ बेलमेंट होते हैं, ग्रेट्यूअस और नॉन ग्रेट्यूअस। ग्रेट्यूअस मतलब क्या होता है, जब कोई कंसिडरेशन हो, फ्री में, फ्री में होता है ना, आपने अपनी नोटबुक अपने फ्रेंड को दे दी, भैया कर ले होमवर्क कर लेना, अगले दिन ले आना, ये भी क्या है, ग्रेट्यूअस बेलमेंट है। बेलमेंट तो है, आपका गुड्स था, आपकी कॉपी थी, आपने एक दिन के लिए अपने फ्रेंड को दी थी, जैसे ही मकसद पूरा हुआ, मतलब उसका काम पूरा हुआ, आपने क्या करा, उससे कॉपी ले ली, तो ये भी बेलमेंट तो हुआ, लेकिन कोई पैसे इन्वॉल्व नहीं है, राइट। लेकिन आप में से बहुत समझदार बच्चे भी ऐसे हैं जो कि बिजनेस ओरिएंटेड माइंडसेट है, कॉमर्स ले ली है तो समझते हैं कि भैया बिजनेसमैन हम बन चुके हैं या हमें बिजनेसमैन ही बनना है, तो यहाँ पर आप बिजनेस करेंगे, तो वो हो गया नॉन ग्रेटुअस बेलमेंट कि भैया मेरी कॉपी दे रहा हूँ मैं तुझे, ले जा, जितने दिन चाहिए रख ले, दो तीन दिन जितने भी दिन, लेकिन मैं हर दिन का तुझसे पैसे लूंगा, हर दिन के मैं तुझसे सौ रुपये लूंगा, तो ये हो गया gratuitous bailment, right, sorry non gratuitous bailment. Gratuitous तो मैंने समझा दिया, नॉन ग्रेटुअस क्या हो गया, जहां पर पैसे इन्वॉल्व हो, मतलब आप अपने गुड्स को किसी और को देने के लिए, किसी और को देने के लिए जब आप पैसे चार्ज करें कि भैया तू रख सकता है, राइट, तू रख सकता है, लेकिन मैं पैसे चार्ज करूंगा तुझसे। जैसे होता है ना, किसी को रेंट पे रहने देना, किसी को अपनी गाड़ी ले जाने देना, लेकिन उससे पैसे लेना ब्याज पे जो बैंक आपको दे रहा है, वो भी नॉन ग्रेटुअस बेलमेंट है, राइट। हो रहा है बच्चों क्लियर? जब पैसे इन्वॉल्व होते हैं तो नॉन ग्रेटुअस, जब फ्री में होता है कोई काम तो वो ग्रेटुअस। यहां तक क्लियर? चलिए, duty of a bailor, duties of a bailor. Bailor कौन हुआ? आप हुए जो अपने गुड्स को दे रहे हैं टेलर को स्टिचिंग के लिए, right. To deliver the goods to bailee, बिल्कुल आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है भाई, आपके घर नहीं आएगा टेलर, आपको ही जाना पड़ेगा टेलर तक। To disclose faults in the goods, जी हाँ, अगर कुछ छोटा बड़ा कुछ कैसे भी सिलवाना है जो भी आपको, वो स्पेसिफिक बताना पड़ेगा उसको, ऐसा नहीं कि तेरी मर्जी है जो तू सिल लेना, ऐसा नहीं होता, राइट। टू पे रेम्यूनरेशन और चार्जेस टू बेली, ठीक है भैया, काम करवाने के बाद उसका जो पेमेंट बनता है आपको पेमेंट करना पड़ेगा। To receive back the goods, बहुत ज़रूरी है कि भैया काम होने के बाद आपको गुड्स लेने भी जाना है। होता है ना कि अपने गुड्स स्टिचिंग के लिए दे दिए हैं दो तीन महीने एक साल तक उसके पास ही पड़े हुए हैं, ऐसा नहीं करना है आपको, जैसे ही टाइम पूरा होता है आपको गुड्स वो लेके आना है। अब देखते हैं duties of a bailee. Bailee कौन हुआ? वो टेलर हुआ। अब टेलर की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्या क्या है देखिए, to take care of the goods bale, जो उसके पास गुड्स आए हैं, आपके जो भी कपड़े आए हैं उसके पास, उसको वो ठीक से संभाल के रखना है। To indemnify in case of negligence, अगर उससे आपके गुड्स खराब हो जाते हैं, गुम हो जाते हैं, कुछ भी हो जाता है, तो उसको कंपनसेशन आपको देना पड़ेगा। Not to do any act inconsistent with the condition, मतलब आपने कहा था कि इसको ऐसे सिलना, उसने कुछ और तरीके से सिल दिया है, वैसा नहीं करना है उसको।
Not to mix the goods with his own goods, अपने गुड्स के साथ मिक्स नहीं करना है, मतलब आपके गुड्स को अपना नहीं बनाना है। टू रिटर्न द गुड्स, उसको आपके गुड्स को रिटर्न करना है, जब उसने टाइम बोला है उसी टाइम पे उसको आपका गुड्स को रिटर्न करना है। To pay compensation in case of failure in returning goods, बिल्कुल ठीक है। हो सकता है भैया आपकी शादी हो, हो सकता है कोई इंपॉर्टेंट ओकेजन के लिए, किसी भाई बहन की शादी के लिए आपने कोई चीज़ सिलवाई हो और वो चीज़ रेडी नहीं हुई हो, तो आप उससे कंपनसेशन की आस कर सकते हैं, भैया मेरा लॉस करवा दिया तूने, चल मुझे पैसे दे इतने, कर सकते हो आप, राइट। चलिए, तो ये हुआ हमारा बेलमेंट, यहाँ तक क्लियर हो रहा है, बहुत ही ईजी है बेलमेंट, उतना ही ईजी है प्लेज। नेक्स्ट है हमारा फोर्थ, तीन चीज़ें कर ली हैं स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट में हमने, क्या कर लिया है, इंडेमनिटी, गारंटी और बेलमेंट। फोर्थ करें, चलिए प्लेज करते हैं। प्लेज में सिंपल सा एग्जांपल हम याद रखेंगे बैंक का, जैसे बेलमेंट में याद रखा था टेलर का, वैसे ही प्लेज में हम याद रखेंगे किसका, बैंक का। बैंक में आप गए हो अपना पैसा जमा कराने या लोन लेने, लोन लेने याद रखो, राइट। बैंक में आप गए हो लोन लेने, तो बैंक वाले क्या आपको सीधा सीधा लोन देते हैं? अच्छा अरे आइए, अरे अरे मोनिका जी आइए, अरे सुरेश जी आइए, अरे विकी जी आइए, अरे आ, अंकित जी आइए, ऐसा नहीं होता ना। तो वो आपसे कुछ ना कुछ कोलेट्रल सिक्योरिटी जमा करवाते हैं, बोलते हैं भैया इतने का लोन चाहिए तो इतनी सिक्योरिटी आपको रखनी पड़ेगी, तब हम इतने का लोन आपको दे सकते हैं। तो यहाँ पर जो आप होते हैं, आप होते हैं वो क्या कहलाएंगे, प्लेजर कहलाएंगे, प्लेजर। और जो बैंक वाले हैं वो प्लेजी कहलाएंगे, pledgee, right, double E, pledgee कहलाएंगे। आप क्या करते हैं, एक <clears throat> स्पेसिफिक अमाउंट लेने गए हैं बैंक में और बैंक आपको बोलता है एक सिक्योरिटी आपको रखनी पड़ेगी। जैसे आप सिक्योरिटी, सिक्योरिटी बैंक को देते हैं, बैंक आपको क्या करता है, पैसे दे देता है, और जैसे ही, जैसे ही आप बैंक को वापस उनका पैसा देते हो, बैंक आपकी सिक्योरिटी भी आपको रिटर्न कर देता है। ऐसे ही होता है। यही कॉन्सेप्ट को, यही पूरे प्रिंसिपल को हम प्लेज बोलते हैं। यहाँ तक क्लियर हो रहा है, बहुत ही ईजी है, राइट। दो पार्टी इन्वॉल्व होती है, प्लेजर और प्लेजी। प्लेजर आप हुए, प्लेजी कौन हुआ, बैंक वाले हुए। बैंक वाले आपको पैसे देंगे, बिल्कुल देंगे। कैसे देंगे, जब आप उनको सिक्योरिटी दोगे तब वो आपको पैसे दे देंगे। आपकी सिक्योरिटी वापस कैसे करेंगे बैंक वाले, जब आप बैंक वालों को वापस पैसे दे दोगे आपकी सिक्योरिटी वो वापस कर देंगे। Same simple. Essential condition of pledge देख लेते हैं क्या है। राइट्स ऑफ अ प्लेजी देखो, प्लेजी मतलब बैंक वाले, बैंक वाले को क्या क्या राइट है, right to retain the pledge goods, बिल्कुल ठीक है। Right to retain the pledge goods मतलब जो गिरवी है, गिरवी प्रॉपर्टी के बेसिस पर ही तो वो आपको पैसा देंगे। तो भैया जो गुड्स आ रहा है उसके पास, जो भी गिरवी चीज़ें आ रही है उसको संभाल के रखना है। टू रिसीव एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्सपेंसेस, जी हाँ, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो भी एक्सपेंसेस हैं वो रिसीव करने, मतलब जो इंटरेस्ट वगैरह होता है या अलग से जो चार्जेस, मतलब आप लोन देने के बैंक वाले जब लोन देते हैं तो एक्स्ट्रा चार्जेस भी लेते हैं, तो वो चार्जेस लेना भी बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। To sell the goods after giving reasonable notice, अब ये जरूरी है, देखिएगा मैं आप बेलमेंट और प्लेज में डिफरेंस बताने वाला हूं आपको। यहाँ पर प्लेज में क्या होता है, अगर बैंक को या बैंक को आपने एक समय में उनका पैसा नहीं लौटाया तो जो भी आपने गिरवी रख रखा है बैंक में वो बेचकर बैंक वाले आपका पैसा निकाल सकते हैं। हो रहा है बच्चों क्लियर? बैंक वाले जो आपने डिपॉजिट कराया है सिक्योरिटी वो बेचकर पैसे बना सकते हैं।
पूरा बच्चों क्लियर? बेलमेंट में टेलर ऐसा नहीं कर सकता। अगर आप गुड्स लेने भी नहीं जाओगे तो उन गुड्स को टेलर बेचकर वो खुद के गुड्स नहीं बना सकता है। ये डिफरेंस है दोनों में। यहाँ तक क्लियर हो रहा है। ड्यूटीज ऑफ अ प्लेजी, अब यहाँ पर प्लेजी देख लो, प्लेजी मतलब बैंक वाले ही है। राइट्स और ड्यूटीज दोनों प्लेजी की है, बैंक वालों की है। To take care of the goods bail, बिल्कुल जो आप चीज़ें गिरवी रख के जा रहे हो, जो आप चीज़ें गिरवी रख के जा रहे हो उसका ध्यान रखना भी बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ऐसा नहीं हो आपने ज्वेलरी बैंक को डिपॉजिट कराई हो एज अ सिक्योरिटी और उनसे खो गई हो या खुद ही यूज़ करने लग गए हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। Not to use the goods pledge, वही चीज़ बताई मैंने, जो भी गुड्स आप गिरवी रख के गए हो वो खुद यूज़ करने लग गए हो, ऐसा नहीं करना है उनको। टू रिटर्न द गुड्स, बिल्कुल ठीक है, जो गुड्स है उनको रिटर्न करना है। कब रिटर्न करना है? जब आप उनको पेमेंट कर दोगे, वापस उनका पेमेंट कर दोगे तो वो गुड्स जो आपने गिरवी रखे थे बैंक को वापस आपको करने पड़ेंगे। यहाँ तक क्लियर हो रहा है? कोई गलती? चलिए rights of a pledger, pledger कौन है? आप हैं। प्लेजर की राइट्स देखते हैं। Pledger may claim damage for any loss cause to the goods pledge, ठीक है, अगर आपने जो गुड्स गिरवी रखा था उसमें कुछ ऊंचा नीचा हो जाता है, कुछ कमी हो जाती है, कुछ चोरी हो जाता है, तो आप बैंक पे केस कर सकते हो। Pledger has the right to sell the goods if the dept is not paid on time. Pledger has the right to sell the goods, pledger का क्या राइट होता है टू सेल द गुड्स, वो गुड्स को सेल कर सकता है if the dept is not paid on time. डेप्ट अगर पेड नहीं हो टाइम पे तो मतलब वही रिस्पॉन्सिबिलिटी है मतलब प्लेजर की कि उसको चुकाने के लिए, मतलब पैसा वापस रिटर्न करने के लिए, तो उसको कुछ भी तरकीब से बैंक का पैसा रिटर्न करना है, क्योंकि उसको क्या लेना है, गिरवी जो भी सामान है जो भी बैंक के पास है वो रिटर्न करना है, तो उसको कुछ भी करके बैंक का पैसा चुकाना पड़ेगा एक टाइम पे, राइट। ड्यूटीज देखते हैं प्लेजर की, to disclose the defect in the goods pledge, पहले ही उसको बता दे कि भैया ये गुड्स, ये जो मैं गिरवी रख रहा हूँ ये किसी और का है, ये है वो है, जो भी फॉर्मेलिटी होती है, जो भी गुड्स वो प्लेज कर रहा है उससे रिलेटेड। प्लेज गुड्स मतलब होता है गिरवी goods, right. To pay the dept interest and other expense at the specific time, जी हाँ, जो भी बैंक बोलता है कि आपको हर महीने इंटरेस्ट चुकाना है तो वो हर महीने उसको इंटरेस्ट चुकाना पड़ेगा। यहाँ तक क्लियर हो रहा है? तो ये था हमारा प्लेज। बेलमेंट में टेलर वाला एग्जाम्पल याद रखना है, प्लेज में बैंक वाला एग्जाम्पल याद रखना है। कोई कोई प्रॉब्लम? पूरा बच्चों क्लियर? आगे बढ़े। चलिए एजेंसी देखते हैं। एजेंसी सिंपल सा हमारा एक प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल नहीं है ये <clears throat> एक तरह के ऑर्गेनाइजेशन मान के चलिए, एग्जांपल के थ्रू समझेंगे, ठीक है। यहाँ पर दो पार्टीज इन्वॉल्व होती है, एक होता है प्रिंसिपल, एक होता है एजेंट। प्रिंसिपल मान के चलिए बॉस है, बॉस अपना काम करवाने के लिए, अपना काम करवाने के लिए हो सकता है बॉस बहुत बिजी हो, उसको कहीं फॉरेन में जाना पड़ता हो, कभी किसी सिटी में जाना पड़ता हो मीटिंग के लिए, तो हो सकता है <clears throat> वो अच्छे से नहीं कर पा रहा हूँ, अपने बिजनेस को अच्छे से नहीं चला पा रहा हूँ, तो वो एक बंदों को अपॉइंट करता है, वो एक पर्सन को अपॉइंट करता है जिसका नाम है एजेंट। एजेंट क्या करता है, जब प्रिंसिपल बिजी हो, प्रिंसिपल कहीं और गया हो, किसी भी काम में बिजी हो, तो एक एजेंट जाकर थर्ड पार्टी के साथ मीटिंग करता है और उस मीटिंग को फाइनलाइज करता है। पूरा बच्चों क्लियर? प्रिंसिपल जो कि एक बॉस है ऑर्गेनाइजेशन का, उसने एक पर्सन को हायर करा है अपना काम करवाने के लिए। वो काम, वो काम क्या करता है एजेंट थर्ड पार्टी के साथ जाके मीटिंग करता है और मीटिंग को फाइनलाइज करता है। हो रहा है बच्चों क्लियर? तो एक एजेंट क्या है, एक वर्कर ही मान के चलिए एक प्रिंसिपल का है जो कि एक प्रिंसिपल के लिए वर्क करता है। अब एक ये जो एजेंट है वो माइनर भी हो सकता है, राइट, और वो मेजर भी हो सकता है। प्रिंसिपल जो भी <clears throat> एजेंट को चुनेगा, प्रिंसिपल की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उसको कैसे एजेंट को चुनना है कैसे नहीं चुनना, क्योंकि हर तरीके से जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो एक प्रिंसिपल की होती है। एजेंट की जो भी गलती एजेंट करता है उसकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके पास जाती है या किसके सर जाती है, प्रिंसिपल के जाती है, राइट। अब देख लेते हैं इसमें rights of an agent. Agent का क्या राइट है? राइट टू रिसीव रेमुनरेशन, ठीक बात है। एक प्रिंसिपल, एक एजेंट प्रिंसिपल के लिए काम कर रहा है तो उस काम करने के लिए उसका पैसा बनता है, पैसा वो लेगा। Right to claim compensation in case of injury due to principal neglect. अब प्रिंसिपल का काम करते वक्त, प्रिंसिपल का काम करते वक्त अगर कोई इंजरी हो जाती है एजेंट को, तो एजेंट रिक्वेस्ट कर सकता है प्रिंसिपल से कि मुझे कंपनसेशन चाहिए और प्रिंसिपल को कंपनसेशन देना पड़ेगा। Right to be indemnified against the consequence of lawful act within his authority, ठीक है, इंडेमनिफिकेशन मिल जाएगा उसको, मतलब भुगतान मिल जाएगा, कंपनसेशन मिल जाएगा अगर प्रिंसिपल की गलती से आ, कुछ भी लॉस हुआ या कोई भी सिचुएशन ऐसी आती है जहां पर लॉस झेलना पड़ रहा है किसको, एक एजेंट को, तो वहां पर उसको कंपनसेशन मिल जाएगा। To become free from agreement after giving appropriate notice, ठीक है, एक जो एजेंट है वो फ्री हो सकता है अपने एग्रीमेंट से, मतलब ये एजेंसी के एग्रीमेंट से फ्री हो सकता है, लेकिन उसको नोटिस देना पड़ेगा कि भैया मैंने किसी और ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन कर लिया, मैं आपकी फैक्ट्री या आपकी ऑर्गेनाइजेशन या एजेंसी बिजनेस छोड़ के जाना चाहता हूँ। एक एजेंट जो है सब एजेंट को भी अपॉइंट कर सकता है, मतलब एक एजेंट अपने अंडर भी एक, एक पर्सन को रख सकता है काम करवाने के लिए। हो सकता है कि भाई बहुत बड़ा काम हो, एक एजेंट नहीं कर पा रहा, तो एजेंट क्या कर सकता है, अपने अंडर भी एक पर्सन को रख सकता है, लेकिन उसको प्रिंसिपल को ये इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी, नॉर्मल सी बात है। Right of a principal with agent, या प्रिंसिपल के राइट देख लो इसमें क्या है, to direct the agent for the conduct of his business, ठीक है, एक प्रिंसिपल को समझाना पड़ेगा कि भाई एजेंट को बिजनेस कैसे करना है, काम कैसे करना है, मीटिंग कैसे अटेंड करनी है थर्ड पार्टी के साथ, नॉर्मल सी चीज़ है। To claim the benefit from a transaction without his consent और knowledge, to claim the benefit from a transaction, बिल्कुल ठीक है भैया, जो भी प्रॉफिट कमा रहा है जो भी एजेंट, मतलब थर्ड पार्टी से जो भी पैसा वो लेके आ रहा है, पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है उस पैसे में हक किसका है, प्रिंसिपल का हक है, क्योंकि प्रिंसिपल ने मीटिंग करने के लिए या डील करने के लिए तो एजेंट को अपॉइंट करा है, तो एजेंट का सबसे पहला कर्तव्य क्या है, जो भी पैसा होता है उसको ले जाकर प्रिंसिपल को देना, और प्रिंसिपल उसमें से जो भी उसका कमीशन बनेगा वो उसको दे देगा एजेंट को। टू इंक्रीज और डिक्रीज और terminate the rights of an agent, बिल्कुल ठीक है, एक एजेंट को निकालना, बाहर करना, सैलरी कम करना, ज़्यादा करना, सब कुछ प्रिंसिपल के ऊपर है। To refuse the payment of an agent in the case of misconduct, बिल्कुल ठीक है, उसको पेमेंट देने से मना कर देना अगर उसने ठीक काम नहीं करा, बिल्कुल ठीक है। To claim the compensation for the loss और damage caused by the agent neglect और मिसकंडक्ट, वही चीज़ है कि भैया उसको कंपनसेशन देना या डैमेज के लिए लॉस इनकर करना, टू क्लेम कंपनसेशन। अब ये उल्टा है, मतलब एक प्रिंसिपल भी क्लेम कर सकता है कंपनसेशन एक एजेंट से अगर कोई गलत काम एजेंट ने कर दिया हो या एजेंट की वजह से प्रिंसिपल को बहुत बड़ा नुकसान हो गया हो, तो एक प्रिंसिपल भी एजेंट पे केस कर सकता है।
किस केस में नहीं कर सकता? जब वो माइनर हो। ये भी चीज़ ध्यान रखनी है। प्रिंसिपल को इसलिए मेजर को ही अपॉइंट करना चाहिए एजेंट की तरह। वो माइनर को भी कर सकता है, लेकिन अगर मेजर को करेगा तो उसको ही बेनिफिट मिलने वाला है, राइट। अब देखिए लास्ट के दो टॉपिक ये अलग से मैंने टॉपिक कर रखे हैं क्योंकि एग्जामिनेशन में अलग से पूछे जाते हैं। एजेंट और सर्वेंट के बीच में डिफरेंस। सर्वेंट क्या है? नौकर हो सकता है जो भी हाउस होल्ड का छोटा मोटा काम करता है। दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है देखिए, तीन पॉइंट है, अच्छे से समझिएगा। The agent has the authority to create contractual relation between the principal and the third party, whereas the servant has no such authority. जो एक एजेंट होता है वो थर्ड पार्टी और प्रिंसिपल के बीच में एक रिलेशनशिप को क्रिएट करता है। एक सर्वेंट करता है क्या? बिल्कुल नहीं करता ऐसा। An agent is a paid commission और fees on the basis of work done. Agent को काम करने के थर्ड पार्टी से कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए या काम करने के लिए उसको कमीशन मिलता है। Servant is paid by the way of salary. Servant को हाउस होल्ड का जो काम करता है उसको क्या मिलता है? वेजेस या सैलरी मिलती है, सिंपल। एन एजेंट में work for a number of principal. अब यहाँ पर क्या है, एक एजेंट जो है थोड़ा सा आगे पीछे हो गया है, मैं उसको ले आता हूँ हमारा, अ, रुक जाइए रुक जाइए रुक जाइए रुक जाइए, हम्म, थोड़ा सा वेट करेंगे बच्चा लोगों, थोड़ा सा गुम हो गए हैं हम, आ रहे हैं, लास्ट टॉपिक है हमारा, रुक जाइए। Rights of an agent with principal हो गया था, ये आ गया हमारा, ठीक है। An agent may work for the number of principal at the same time but a servant usually serves under a one master. बिल्कुल ठीक है, ये भी कोई कंफ्यूजन है इसमें कि भैया जो प्रिंसिपल है एक ही टाइम में बहुत सारे प्रिंसिपल के अंडर में वर्क कर सकता है, लेकिन उसको हर प्रिंसिपल को बताना पड़ेगा मैं इसके लिए भी काम कर रहा हूँ, मैं इसके लिए भी काम कर रहा हूँ, मैं इसके लिए भी काम कर रहा हूँ। जनरली सर्वेंट एक ही घर में काम करता है, मान के चलते हैं, वैसे आज के टाइम में ऐसा होता तो नहीं है, लेकिन इसमें डिफरेंस में तरह दे रखा है कि ज़्यादातर सर्वेंट जो है एक टाइम पर, मतलब एक टाइम पर, एक टाइम पर एक ही घर में काम करता है। यहाँ तक क्लियर हो रहा है, कोई कंफ्यूजन? चलिए एक और है D, an agent can be a servant at the same time but a servant can become an agent along with a servant. Normal सी चीज है। देखिए an agent can not become a servant, एक एजेंट सर्वेंट नहीं बन सकता at the same time, but a servant can become an agent. Servant agent बन सकता है, सिंपल सा, एजेंट सर्वेंट नहीं बन सकता लेकिन एक सर्वेंट एजेंट बन सकता है। यहाँ तक क्लियर हो रहा है? चलिए difference between agent and contractor. Contractor समझते हैं, कॉन्ट्रैक्टर मतलब कि भैया होता है घर वर बनाने के लिए अपने कॉन्ट्रैक्टर को कॉन्ट्रैक्ट दे दिया है कि भैया पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घर को बनाने की आपकी है। दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है देखिए, agent act under the supervision and control of the principal. जो एजेंट होता है प्रिंसिपल के अंडर में वर्क करता है, कॉन्ट्रैक्टर किसके अंडर में वर्क करता है? अपने, मतलब वो किसी की नहीं सुनता। जो मेन ओनर है, मेन ओनर ने सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी कॉन्ट्रैक्ट को दे दी होती है कि भैया आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से पूरा कॉन्ट्रैक्ट को करना, या ये घर बनाने की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर है, राइट। तो यहाँ पर क्या लिखा है, एन एजेंट वर्क्स या act under the supervision and control of his principal whereas a contractor is liable to work according to his contract. Contract एक बार साइन कर लिया, दे दिया, अब वो अपने हिसाब से कॉन्ट्रैक्टर वर्क करता है। पहला क्लियर हो रहा है, एक एजेंट प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग वर्क करता है whereas a contractor contract के अकॉर्डिंग वर्क करता है, किसी पर्सन के अकॉर्डिंग वर्क नहीं करता वो। Contractor may become an agent in specific condition. Contractor agent बन सकता है लेकिन एजेंट कॉन्ट्रैक्टर नहीं बन सकता। वही चीज़ है कि एजेंट सर्वेंट नहीं बन सकता, सर्वेंट क्या एक एजेंट बन सकता है। यहाँ तक क्लियर हो रहा है। चलिए ये दो लास्ट टॉपिक थे और 10 चैप्टर सक्सेसफुली हमने कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो आपको मिलने वाला है chapter number 11 entrepreneurship and introduction, nature, importance and problem. एक ही वीडियो के अंदर पूरे चैप्टर को हम सलटाने वाले हैं। तो आई होप सो आपने 10 चैप्टर के ए बी सी तीनों पार्ट देख लिए होंगे। वीडियो कैसा लगा, कोई प्रॉब्लम आ रही है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे बताइएगा और वीडियो को लाइक शेयर SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा। मुझे Instagram में आप फॉलो कर कर मुझे मैसेज भी कर सकते हैं। कोई भी नोट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, business studies के एग्जामिनेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम है, इन जनरल कैरियर रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन है तो मैं आपकी हेल्प करने के लिए हमेशा अवेलेबल रहूँगा, राइट। चलिए, thank you so much for watching, good bye, take care.